प्यार में पढ़ना एक शांदार अनुभव है जिसे हम में बहुत से लोग महसूस करते हैं यह व्यक्ति को खुशी और गम दोनों देता हैं किसी से सच्चा लब करने पर आप खुशनुमा महसूस करते हैं क्यूंकि ऐसे में आपके दिमाग में खुशी पैदा करने वाले केम ज्यादा पैदा होते हैं आप इसमें थोड़ा आलसी भी हो जाते हैं आज हम आपको प्यार से जुड़े ऐसे रोचक तथ्य बताने जा रहे हैं 1. साइकॉलजिस्ट कहता है कि आप जितना अपनी फीलिंग को छुपाएंगे प्यार उतना ही बढ़ता जाएगा 2. जब आपको किसी के प्यार में पढ़ने का दर रहता है उसे फाइलफोबिय कहते हैं 3. वैज्यानिक सवे के अनुसार एक खुबसूरत चेहरा अच्छी बॉड़ी की तुलना में ज्यादा आकरशक माना जाता है 4. आपके ये जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया भर के दो प्रतिशत का पलज अपने प्यार का इजहार पहली बार किसी मॉल या सुपरमार्केट में करते हैं 5. पूरी दुनिया में रोजाना करीब 30 लाख लोग अपने पार्टनर के साथ डेट्स पर जाते हैं 6. नब्बे प्रतिशत पुरुष आई लव यू कह कि अपने प्यार का इजहार करते हैं इसमें महिलाओं का आकरा शामिल नहीं है क्योंकि सामन्यत पहल अक्सर पुरुष ही करता है 7. एरोटो मनिय वह मानसिक स्थिती है जिसमें पढ़ने वाला सोचता है कि कोई प्रसिध व्यक्ति उसके प्यार में है 8. प्यार में पढ़ने के बाद कम से कम दो दोस्त आप से जरूर दूर हो जाते हैं 9. एक सवे के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा धोका लड़की देती है 10. आपका दिमाग तब कम काम करता है जब आप रोमैंटिक मूड में होते हैं 11. दुनिया भर के जोडों की शादी करने वाले मैच.कम के संस्थापक 10. गेरी क्रीमेन की गलफ्रेंड उसे छोड़कर चली गई थी जिसके गम में उसने इस वेबसाइट की शुरुआत की इससे सीख मिलती है कि बेवफाई हमेशा बरबाद ही नहीं करती 12. साधारन लोगों में लव मैरिज की शुरुआत 18.वी सदी से शुरू हुई 13. कई जीव जंतू जिन्दगी भर एक ही साधी के साथ रहते हैं वो भी एक साधी के नियम का पालन करते हैं 14. किसी शक्स को पसंद करने में हमें सिर्फ कुछ मिंटों का समय लगता है कुछ मिनिट के अंतराल में ही हम ये तै कर लेते हैं कि वो शक्स अच्छा है या नहीं 15. वैज्यानिकों का मानना है कि प्यार इंसान के दिमाग में एक ऐसी जगह बना लेता है 16. जिन्दगी में प्यार की अपनी एहमियत है अगर किसी की जिन्दगी में प्यार नहीं है तो वो अवसाद और अकेलेपन का शिकार हो सकता है 17. वैज्यानिक रूप से यह सिध्ध हो चुका है कि प्यार में पढ़ने वाला व्यक्ति अपने काम पर पूरी तरह ध्यान नहीं दे पाता है जिससे उसकी कार्य करने की क्षमता प्रभावित होती है 18. किसी से रोमेंटिक रिलेशन रखना एक मानसिक बीमारी है जिसे उपसिसिव कमपल्सिव डिसॉर्डर कहते है 19. 2014 में एरिजोना में एक कैदी वालन्टाइन डे के दिन अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए जेल से भाग गया था 20. जो लोग ऑनलाइन प्यार में पढ़ते हैं उनमें से 23 प्रतिशत जोड़े बाद में जाकर विवा कर लेते हैं उम्मीद है कि ऐए वीडियो आपको पसंद आया होगा आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करे